बच्चों, हमारा ऐसे पोर्शन कंटिन्यू था और ऐसे पोर्शन में हमारा फोर्थ ऐसे हम कवर कर रहे थे। फोर्थ ऐसे की अगर हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि Tribal Verse जो छंद होते हैं, छंद भी किन के, ट्राइबल जाति के जो छंद होते हैं उनके ऊपर बात की गई है। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इश्यू अगर हम ये कहें तो बहुत इम्पॉर्टेंट इशू है, because हम देख सकते हैं कि it is, uh, orally transmitted, not in a written documents, but written documents के लिए भी स्ट्रगल किया गया। स्ट्रगल किया, uh, हमारे जो राइटर हैं जी एन डेवी सर ने, और जी एन डेवी सर की हम बात करेंगे आज हमारे इस पहले पार्ट में। ओके, तो we are taking our first part here. Here we will discuss about G N Devy sir and the summary of the essay. जब हम बात करते हैं डेवी सर की तो हमारी शुरुआत होती है उनके पूरे नाम के साथ में। जी हाँ बच्चों, हम बात कर रहे हैं full name of our writer. So we will start here. Ganesh Narayan Devy was born on first of August 1950. First अगस्त 1950 में पूरा नाम हम आपको बताते हैं गणेश नारायण डेवी। इनका जन्म हुआ था और इनके जन्म के साथ ही हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं इन्होंने अलग-अलग क्षेत्र में काम किया। स्टडी की हम बात करते हैं और उससे पहले हम बात करते हैं कि ये क्या-क्या करते थे। Okay, he is an Indian, uh, literary critic. सबसे बड़ी बात है इंडियन लिटरेचर के ऊपर एज अ क्रिटिक काम करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात होती है। और क्रिटिक का जो वर्क होता है वो कहीं ना कहीं ऐसा वर्क होता है कि, अ, कहीं किसी चीज़ को बांध के नहीं रख सकता। आप उसको ऑप्टिमिस्टिक वे में भी क्रिटिक कर सकते हो, पेसिमिस्टिक वे में भी कर सकते हो। हम इनके बात कर रहे हैं इनका खुद का प्रोफेशन, तो हम देखते हैं, अ, फॉर्मर प्रोफेसर ऑफ English कहाँ पे हैं ये, at Maharaja Sayaji Rao university of Baroda. Baroda की हम बात करते हैं, गुजरात की हम बात करते हैं बच्चों, तो गुजरात में बड़ौदा में यूनिवर्सिटी है महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी। वहाँ पे, अ, गणेश नारायण डेवी सर ने एज अ प्रोफेसर काम किया हुआ है और वहीं पे कहीं ना कहीं इनकी शुरुआत हुई थी। हम देखते हैं कि इन्होंने एक एकेडमी का फाउंडेशन किया था, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। He is the founder director of the triple academy at Tejgarh Gujarat. Gujarat में ही तेजगढ़ नामक जगह पे एक ट्रिपल एकेडमी की इन्होंने शुरुआत की। ये खुद वहाँ फाउंडर डायरेक्टर के रूप में उस एकेडमी से जुड़े हुए थे।
He is credited to start the Bhasha Research and Publication Centre. अब हमने आपको हमारे ऐसे का नाम बताया, हमारे ऐसे का नाम है Tribal Verse. तो Tribal Verse के लिए कहीं ना कहीं शुरुआत की गई, शुरुआत के लिए स्टेप्स उठाए गए। पहले ट्राइबल एकेडमी का फाउंडेशन किया गया, then after, अ, इनके द्वारा एक स्टार्ट की गई भाषा रिसर्च और पब्लिकेशन सेंटर, जहाँ पे हम देखते हैं कि इनके द्वारा भाषा के ऊपर रिसर्च, इनके और इनकी टीम के द्वारा, जी हाँ बच्चों, भाषा के ऊपर रिसर्च किया गया, उसके अलग-अलग टाइमिंग, उनका पब्लिकेशन भी किया गया है। डेवी सर की मुख्य बात है कि वो तीन लैंग्वेज पे कमांड करते थे। He writes in three languages, तो तीनों लैंग्वेजेस पे इनकी बराबर पकड़ थी, बराबर वो जितना बोलने में सक्षम थे उतना ही उनकी जो लेखनी है वह काम करती थी। हमने आपको बताया he is a critic, critic की हमने आपको बात की, लेकिन he is a thinker also, he is an editor also, he is an educator and cultural activities also. तो यहाँ पे हम देखते हैं literally a versatile image of Mister G N Devy is here, and, uh, we will see that how many works at a time this fellow is doing. और यहाँ पे हम बात करें कि एक ही चीज़ में बंध के नहीं रह जाना है, आप अलग-अलग काम जानते हैं तो आपको अलग-अलग काम ज़रूर करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि लाइफ आपको बार-बार मौके नहीं देती है, लेकिन जो मौके दे रही हैं उन्हें आपको भुनाना बहुत ही ज़रूरी है, उन्हा, उनका आपको यूज़ में लेना बहुत ही ज़रूरी है। He is the director of Sahitya Akademi's project on literature in triple languages and oral traditions. और इसी के लिए इन्होंने एक और चीज़ की बच्चों, इन्होंने क्या किया, ये डायरेक्टर बने। किसके डायरेक्टर बने हैं बच्चों? साहित्य एकेडमी प्रोजेक्ट। किसके ऊपर काम कर रहा है ये? ये काम कर रहा है लिटरेचर के ऊपर, और लिटरेचर की भी कहाँ का है? अ, triple languages and oral traditions के ऊपर ही था, और वहाँ पे एज ए डायरेक्टर इन्होंने वर्क किया है, अपनी एक पहचान बनाई है अपने वर्क से all over, not only in India but all over the world ये, अ, अपने नाम और, अ, फेम, नेम एंड फेम के साथ मशहूर हुए हैं। With the results of a 3 years People's Linguistic Survey of India, जिसको हम बोलते हैं PLSI, People Linguistic Survey of India, it is revealed that, जब हम इन्होंने अध्ययन किया अलग-अलग बातों पे, इन्होंने टीम जो है इनकी टीम वो अलग-अलग इंडिया के पोर्शंस में गई, वहाँ पे अलग-अलग जगह पे इनका वर्क शुरू हुआ। और हम क्या देखते हैं कि हमारे इंडिया की हम बात करते हैं तो कितनी लैंग्वेजेस बोली जा सकती है, आप अंदाज लगा सकते हैं बच्चों?
कई सारी, बट कितनी सारी ये हम आपको बताते हैं। There are 780 different languages spoken in India and 86 different scripts are there. Near about 780 अलग अलग लैंग्वेजेस हमारे ऑल ओवर इंडिया में बोली जाती है और 86 डिफरेंट स्क्रिप्ट्स हैं, उनका यहाँ पे यूज़ करके रखा गया है। ऐसा इन्होंने जो सर्वे किया है उससे रिवील होके आया है। 16 लैंग्वेजेस जो हैं मात्र और मात्र कहाँ पे बच्चों? Himachal Pradesh. 16 languages in Himachal Pradesh have 200 words amongst them to describe snow. Snow का आप सब जानते हैं बर्फ, है ना, हम बोल देते हैं आइस, हम बोल देते हैं बर्फ, हम बोल देते हैं गोला। लेकिन मात्र अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं, स्टेट की बात करते हैं, तो वहाँ पे स्नो को डिस्क्राइब करने के लिए ही 200 शब्द, अलग-अलग 200 शब्दों के द्वारा स्नो वर्ड को बताया जाता है कि स्नो को ये भी कहते हैं, सिनोनिम्स जिनको हम English में कहते हैं और हिंदी में कहते हैं पर्यायवाची। ओके, तो इतने सारे स्नो के पर्यायवाची हिमाचल प्रदेश एक सिंगल स्टेट में मिल गया है। ये इन्होंने 16 लैंग्वेजेस जो बोली जाती है उनके अनुसार बताया है। एक और बात यहाँ पे है, हम इस चीज़ के लिए बहुत ही दुखी भी हैं। क्यों? क्योंकि हम जहाँ पे मॉडर्नाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं वहाँ पे कहीं ना कहीं हम कुछ, आ, अपने ज़िंदगी में कमियाँ भी छोड़ते जा रहे हैं। देखिए, in the last 50 years India has lost approximately 250 languages. जब हम बात करते हैं हमारे 50 सालों के, अ, इतिहास की, तो उस 50 सालों में अलग-अलग टाइम बिंग में जो स्टडीज़ की गई, उस स्टडी में ये रिवील हुआ कि हमने तो अपनी नियर अबाउट 250 जो अलग-अलग, अ, लैंग्वेजेस हैं उनको तो हमने खो ही दिया है। It means हम उन्हें अब, अ, यूज़ में नहीं ले रहे हैं, हम उनका अब बिल्कुल भी, अ, प्रयोग बिल्कुल बंद कर दिया गया है। प्रयोग हम कह सकते हैं कि अब उनको कोई जानता भी नहीं है। तो ये तो था इनका एक सर्वे जिसमें हमें बताया गया कि कई सारे शब्द बोले जाते हैं लेकिन कई सारे हम चीज़ों को भूल भी रहे हैं। सर के अवार्ड्स की श्रृंखला का हम यहाँ पे जिक्र करते हैं तो सबसे बड़ा इंडिया का अवार्ड है पद्मश्री। तो इनको पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया इन द ईयर 1914। 1914 का जिक्र होता है और पद्मश्री अवार्ड का जिक्र होता है। हम बात कर रहे हैं हमारे फ्रीडम से पहले की, बहुत फ्रीडम से भी बहुत बहुत पहले की, उस समय की इनकी बात है। Linguapax prize award in the year 2011, 2011 में लिंगुआपेक्स प्राइज अवार्ड दिया गया, जिसमें पता चलता है कि ये अलग-अलग लैंग्वेजेस पे काम कर रहे हैं और हमने जैसा आपको बताया 3 लैंग्वेजेस पे इनको महारत हासिल है। Prince Claus award in the year 2003 जो इनको दिया गया, इसमें बहुत ही बड़ी इनकी इम्पोर्टेंस यह रही बच्चों कि यहाँ पे इनके लिए एक अलग ही तरह का all over the India representation का यहाँ पे इनको अवार्ड मिला है। शिक्षा के क्षेत्र की, हम लिटरेचर के क्षेत्र की बात करते हैं तो लिटरेचर में साहित्य अकादमी अवार्ड अपने आप में बहुत ही प्रमुख अवार्ड होता है और इनको साहित्य अकादमी अवार्ड से भी नवाजा गया है। सार्क राइटर्स फाउंडेशन अवार्ड अपने आप में बहुत ही डिफरेंट अवार्ड है और यहाँ पे ये जो राइटर्स फाउंडेशन अवार्ड सार्क की तरफ से इनको दिया गया, इसमें भी यही चीज़ रिवेल होती है कि इनका जो वर्क है specially for the tribal verse, specially for the languages जो अब लैप्स होते जा रहे हैं, हम भूलते जा रहे हैं, specially for the, uh, synonym words for one single word. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इनके जो अवार्ड्स की श्रृंखला है, इनको इनके कामों का एक नतीजा मिला है, एक प्रतिफल मिला है और यह प्रतिफल हर किसी के लिए मुश्किल नहीं है अगर आप सही ट्रैक पे जाके कोशिश करते हैं। When we are talking about Ganesh Narayan Devy sir's books, then सबसे पहली बुक जो निकल के आती है वह है आफ्टर अमनेशिया। और हम बात करें आफ्टर अमनेशिया के लिए ही इन्हें Sahitya Akademi award in the year 1992 में नवाजा गया है इसी बुक के लिए। Next one is denotified tribes. Denotified tribes के लिए इनको क्या मिला है हम बताएं। सार्क राइटर्स फाउंडेशन अवार्ड जो है, इन्होंने अपनी ये डिनोटिफाइड ट्राइब्स के बारे में बुक लिखी थी, उसी के लिए ये सार्क राइटर्स फाउंडेशन अवार्ड से इनको नवाजा गया था। और इस बुक के अंदर हम देखें, जैसा कि हम बात कर रहे हैं ट्राइब्स की, ट्राइब्स के बारे में इन्होंने अलग-अलग तरह से अपने विचार रखे हैं, अलग-अलग ट्राइब्स को यहाँ पे इंक्लूड करके शेयर किया है। Next one is the crisis within, uh, on, और ये 2017 में इनके बुक आई थी और यहाँ 2017 की हम बात करते हैं तो क्राइसिस विद इन करके ऑन किस किस पे है, ये अलग-अलग इनकी बुक को जब हम रीड आउट करते हैं तब हमें पता चलता है कि कितना इनका कार्य आगे चल रहा है। Of many heroes and dash dash in the year 1998, और इसके संग एक श्रृंखला पूरी है इनके बुक्स की, एक श्रृंखला पूरी है इनके काम की, एक श्रृंखला पूरी है इनके द्वारा जो हमारे इंडिया के लिए इम्पोर्टेंट वर्क किया गया है उसकी। तो यहाँ पे हम बुक्स की बात करते हैं और हम हमारे एसे की बात करते हैं।
ऐसे हमारा कंटिन्यू है Tribal Verse. हमने आपको बताया हमारा जो पार्ट फर्स्ट हम इंक्लूड करते हैं वो नियर अबाउट हमारे राइटर के बारे में होता है, इंट्रो होता है राइटर का, प्लस हम समरी ऑफ द एसे देते हैं ताकि बच्चों आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाए कि हमारा ये जो हम एसे रीड आउट करेंगे इसमें क्या चीज़ इंक्लूड की गई है। Here we are taking in this chapter the writer G N Devy tells us about the different tribes of India. हमारे इंडिया में अलग-अलग तरह के ट्राइब्स हैं, उन ट्राइब्स के बारे में बताना हमारा इस एसे का मेन उद्देश्य है, जो कि इंक्लूड किया है जी एन डेवी सर ने। He says that all these tribes have one thing common. अलग-अलग ट्राइब्स पे, अलग-अलग जनजातियों पे इन्होंने स्टडी की, अलग-अलग इनके क्षेत्रों में जा जाके इनकी स्टडी हुई है और वहाँ पे एक कॉमन चीज़ इन सब में निकल कर भी सामने आई है। जितने भी ट्राइब्स का इन्होंने अध्ययन किया, एक कॉमन चीज़ वहाँ पे निकल के सामने आई और वह देखिए क्या है, they are free from the vices of modern world. हम जब मॉडर्न वर्ल्ड की बात करते हैं, आधुनिक संसार की बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि ये जो जनजातियां हैं ये अभी भी आधुनिक संसार से बहुत दूर है। दक्षिण अफ्रीका की एक जनजाति की हम बात करते हैं तो हम आपको बताएं अभी भी वो इतने घने जंगलों में रहती हैं, अभी भी वो पूरी दीन दुनिया से, जैसा हमारा, अ, सबसे पहले हम कहते हैं ना बीएमडी डिवाइस, हमारा मोबाइल, तो ये मोबाइल तो एक छोटी सी चीज़ है इंटरनेट के सनसनी में, और इन सब चीज़ों से तो वो बहुत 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 दूर हैं। वो अलाउड ही नहीं करते अपने पर्सनल जो उनका सराउंडिंग्स है उसमें किसी आउटसाइडर को। तो हम सबसे बड़ी बात जो जी एन डेवी सर के संग निकल के आ रही है, हम उसे स्टडी कर रहे हैं कि ये अभी तक मॉडर्न वर्ल्ड से बहुत दूर हैं, अछूते हैं। He says that these people believe in intuition rather than logic. इनकी स्टडीज़, जी एन डेवी सर की जो स्टडीज़ निकल के आई हैं Tribal Verse के ऊपर, छंद के ऊपर, तो उस छंद के संग में इन्होंने एक और इम्पोर्टेंट बात हम सबको बताई कि ये जो ट्राइब्स हैं, यहाँ जो पीपल हैं ट्राइब्स के, ये ज़्यादातर इंट्यूशन में बिलीव करते हैं। व्हाट इज दिस इंट्यूशन बच्चों? इंट्यूशन है पूर्वानुमान। इंट्यूशन है कि आपको कोई चीज़ का ऐसा लग रहा है कि आप इसे कर पाएंगे, प्रोडक्शन कर रहे हैं। ये लॉजिक में बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते थे। जो साइंस के बच्चे हैं वो यहाँ पे कह भी सकते हैं, मैम लॉजिक में क्यों नहीं बिलीव करते, हमारा तो हर वर्क है वही लॉजिक से चलता है। बट स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे हैं ट्राइबल्स की, तो हम इन ट्राइब्स की बात करते हैं, ट्राइब्स पीपल की बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि वो ज़्यादातर इंट्यूशंस पे ही बिलीव करते थे, उनको लॉजिक कहीं पे भी पसंद नहीं था।
He say that the most of their literature is in oral form. और एक सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट जो बात है जो निकल के आती है लिटरेचर, ट्राइब्स लिटरेचर के बारे में, वह यह है कि इनके पास में तो कोई रिटन डॉक्यूमेंट है ही नहीं। They everything transmitted in the oral form. आ, हम कह सकते हैं ना कि, आ, कहानियाँ सुनाई गई हैं, दंत कथाएँ सुनाई गई हैं, बातें ऐसी बताई गई हैं जिसमें हम देखते हैं कि ओरली ही एक दूसरे को ज्ञान का ट्रांसमिशन किया गया है, बातें बताई गई है, कहानियाँ बताई गई है, काम बताए गए हैं। आप खुद देखिए, आप मॉर्निंग प्रेयर्स करते हैं, मॉर्निंग प्रेयर्स में क्या आपको रिटर्न में याद करने की ज़रूरत पड़ती है क्या? No. No, so this one is the example. आप डेली उस चीज़ को चैंटिंग कर रहे हैं, डेली उस वर्क को कर रहे हैं, तो आप ओरली उसे ट्रांसमिट करके बता रहे हैं। कई ऐसे हमारे घरों में भी हम देखते हैं कि मदर है वो एटिकेट्स सिखा रही हैं, तो कहीं रिटर्न एटिकेट्स का एक पन्ना नहीं लेके चलती हैं वो आपके संग में। वो आपको कहीं पे ऐसा नहीं बताती है कि this one is written और you will do this one और that one. It's okay in the modern life आपको लैपटॉप का, अ, हैंडल करना है तो एक अलग चीज़ होती है, बट हम, अ, एटिकेट्स की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि they are only transmitted by our, uh, forefathers to fathers and fathers and mothers to ourselves. और यह एक परंपरा चलती रहती है। ट्राइब्स का मेन ये है कि उनके पास में तो लिखित में कोई दस्तावेज ही नहीं है। It is transmitted from one generation to other orally. और इसीलिए हम कह भी सकते हैं, इसीलिए ये कह भी सकते हैं कि ओरली ही ये सब कुछ चल रहा है, यहाँ पे रिटर्न में उनके पास में कुछ भी नहीं है। और ये एक फीडबैक भी बन के आएगा। जैसे जैसे आप हमारे संग ऐसे रीड आउट करेंगे, आप देखेंगे कि, अ, इस चीज़ के लिए कितना स्ट्रगल करना पड़ा है हमारे सर को। Though many critics don't consider their literature as literary work. और सबसे बड़ा खामियाजा क्या हुआ कि जो कई क्रिटिक्स हैं, आलोचना करने वाले हैं लिटरेचर की, वो क्या कहते हैं कि अरे ट्राइब्स का जो ट्राइब्स पीपल का काम है वो तो लिटरेरी वर्क है ही नहीं, हम उसको लिटरेचर में इंक्लूड ही नहीं कर सकते। रीज़न भी देते हैं कि उनके पास में रिटन डॉक्यूमेंट तो कुछ है ही नहीं। Yet it has deep roots and it is very rich in its traditions. It's okay, written में नहीं है, लेकिन हम क्या कहते हैं, उनकी जो बातें हैं, उनके जो कथन है, वो बहुत ही गहरी जड़ें लिए हुए हैं, बहुत ही हमारे जो ट्रेडिशंस हैं उन ट्रेडिशंस को बहुत ही रिचली फॉलो कर रहे हैं अभी भी। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात उभर कर सामने आती है।
Devy tells us in detail about the Munda tribe, Kondh tribe and Adi tribe. जब हम हमारे इस ऐसे की बात करते हैं Tribal Verse की, तो यहाँ पे इस ऐसे में स्पेशली जो डेवी सर हैं वो तीन ट्राइब्स को इंक्लूड कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहली है मुंडा ट्राइब। आपने बच्चों बिहार के बिरसा मुंडा का नाम सुना होगा। फ्रीडम स्ट्रगल में भी मुंडा जो ट्राइब्स है उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था। मुंडा ट्राइब्स के बाद में आती है कोंध ट्राइब। कोंध ट्राइब का भी इन्होंने बहुत अच्छा वर्णन किया है, प्लस आदि ट्राइब के बारे में भी ये डिटेल्ड बातें बता रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की तरह है, ये ऐसे नहीं है, it's an document to all of you. Document की हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि कैसे आप एक इम्पॉर्टेंट दस्तावेज को, भले ही, अ, क्रिटिक्स उसको लिटरेचर पोर्शन में नहीं इंक्लूड करना चाहते, बट वो बहुत इम्पॉर्टेंट है हम सबके लिए। क्यों? क्योंकि वो एक ट्रेडिशन, हमारे जो रिच ट्रेडिशंस हैं उनको समावेश करके चल रहे हैं। All these tribes are spread over many parts of India. जब हम इन ट्राइब्स की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अरे ये ट्राइब्स रहती कहाँ पे है, तो इसका भी इन्होंने बताया है कि ये जो ट्राइब्स हैं ये ऑल ओवर इंडिया के अलग-अलग पार्ट्स में फैली हुई हैं, अलग-अलग पार्ट्स में ये रह रही हैं। He says that Munda tribe is the most studied tribe. पूरा इनका जब हम ऐसे के बारे में समराइज करते हैं तो हम एक निष्कर्ष निकालते हैं कि डेवी सर ने जो भी स्टडीज़ की है उसके हिसाब से एट प्रेजेंट अगर हम मुंडा ट्राइब की बात करते हैं तो मुंडा ट्राइब के ऊपर सबसे ज़्यादा स्टडीज़ की गई है, सबसे ज़्यादा अध्ययन मुंडा ट्राइब के ऊपर ही किया गया है। They also revolted against the British. Reason भी है, हमने आपको बताया फ्रीडम फाइटर के रूप में भी इन्होंने काम किया है। ब्रिटिश लोग जब हमारे इंडिया पे राज कर रहे थे, on that time they were against the British, और इन्होंने बहुत अच्छे से, अ, ग्रुप में मिलके ब्रिटिश लोगों के अपोज में अपने आप को एस्टेब्लिश किया, खड़ा किया, ताकि इंडिया के फ्रीडम को बहुत अच्छे से वो अचीव करवाने में अपना योगदान दे सकें। कोंध ट्राइब की हम बात करते हैं तो हम बताते हैं आपको Kondh tribe is a mixture of Adivasis and Hinduism. आदिवासी लोग और हिंदू लोगों का एक मिक्सचर है जो कि कोंध ट्राइब के नाम से जाना जाता है। कोंध ट्राइब में हम कह सकते हैं कि हिंदुइज्म भी है प्लस आदिवासी लोग भी हैं।
आदि ट्राइब का जहाँ पे जिक्र होता है वहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि आदि ट्राइब कहाँ पे रहती हैं। Adi tribe is mostly found in Arunachal Pradesh. India में अरुणाचल प्रदेश स्टेट में ज़्यादातर जो आदि ट्राइब है वो वहाँ पे निवास कर रही हैं, वहाँ पे रह रही हैं और उसी क्षेत्र विशेष में ही उनका जो भी कुटुंब है वह रहवास कर रहा है। In this way, Devy describes the literature of the tribals and says that their literature is not a new one. और अलग-अलग स्टडीज करके उनके literature, it's okay they are orally transmitted, written में कम मिला है उनको, बट फिर भी डेवी सर का जो स्टडीज़ है वो एक ही चीज़ लेके आती हैं कि ट्राइबल्स जो हैं उनका अपना एक बहुत अच्छा लिटरेचर है और उनके लिटरेचर को हम नया लिटरेचर बिल्कुल भी नहीं कह सकते हैं। It is not a new literature. जब ट्रेडिशंस की हम बात कर रहे हैं, बहुत पुरानी परंपराओं की हम बात कर रहे हैं, तो हम देखते हैं कि it's okay orally है, रिटर्न नहीं है, बट वो भी एक लिटरेचर का अहम पार्ट है। It has been in existence for many centuries. आजकल की बात नहीं है। शबरी के बेर कब के थे बच्चों? शबरी के बेर की अगर हम बात करते हैं तो हम हमारे एपिक रामायण की बात करते हैं। तो रामायण में जब हम राम का और शबरी का वर्णन देखते हैं तो वो भी तो ओरली ट्रांसमिट किया गया था। शबरी को यही कहा गया था उनके गुरु के द्वारा कि ए, ए, राम भगवान आएंगे और यहाँ पे ठहरेंगे, और वो रोज़ अपनी कुटिया की सार संभाल करती थी, रोज़ अपनी कुटिया को सजाती थी, रोज़ बेर तोड़ के लाती थी। और आपको पता है शबरी के झूठे बेर राम भगवान ने खाए थे। तो ये एक इंसिडेंट मैंने आपको बताया और इस इंसिडेंट के थ्रू मैं एक ही चीज़ आपको बताना चाहती हूँ कि ये जो ट्राइब्स का है, हम शबरी को ट्राइब्स में नहीं इंक्लूड करते हैं, एज अ ह्यूमन बीइंग हम बात करते हैं, बट जब हम ट्राइब्स का जिक्र करते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत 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 सेंचुरीज से इनका जो ट्राइब्स का लिटरेचर है वह काम में आ रहा है। तो ये एक हमने आपको समरी बताई है बच्चों Tribal Verse की। होप आपको समझ में आई है, होप आप अपने डेवी सर के बारे में समझ पाए हैं कि कैसे उन्होंने वर्कआउट किया है, किस तरह से अलग-अलग फाउंडेशन से वो जुड़ रहे हैं, काम कर रहे हैं और इस काम का नतीजा हम सबके सामने आ रहा है। बच्चों नेक्स्ट पार्ट में हम हमारे Essay को कंटिन्यू करेंगे, तब तक बने रहिए बिंदु के साथ। नमस्कार।